चाय वाले ने 100 करोड़ की ठगी कैसे की है भाई बताइए। ये लोग 100 करोड़ रुपया दिख रहे हैं, 100 करोड़ लाइव, 100 करोड़ रुपया ठग लिए। chhattisgarh में ठगी की खबर दिखाया था कुछ दिन पहले, आपको याद होगा, 40 करोड़ रुपया का दिखाया था कि नहीं, 40 करोड़। अब ये चाय वाले 100 करोड़। chhattisgarh में बहुत ठगी हो रही है भाई साहब, बहुत ठगी हो रही है। 100 करोड़ की ठगी की खबर बताने वाला हूं, 100 करोड़ की खबर। पैसे डबल होने का लालच लोगों को ठगा रहा है, मत करिए लालच। बहुत बड़ा मामला सामने आया है, सुनकर हैरान रह जाएंगे आप। चलिए विस्तार से पूरी खबर बता देता हूं। पूरा मामला chhattisgarh की राजधानी raipur का है। झांसे में आकर कई लोगों ने अपनी जमा पूंजी गंवा दी। ठगे गए लोगों की लिस्ट बहुत लंबी है। कई लोगों के सपने टूट गए, कई लोग भारी कर्जे में चले गए और आरोपी ने ठगी के पैसों से खूब ऐश किया और अपने लिए नई प्रॉपर्टी बनाई। 100 करोड़ रुपए, बाप रे बाप। आरंग और मंदिर हसौद क्षेत्र के 300 से ज्यादा लोगों को ठग लिया गया। इन लोगों से करीब 100 करोड़ रुपए की ठगी हुई है, यानी कि 1 अरब रुपयों की ठगी का मामला है। 100 करोड़ की ठगी करने वाला, 300 लोगों को ठगने वाला शातिर जानते हैं कौन है? सुनेंगे तो विश्वास नहीं होगा आपको, सुनेंगे तो विश्वास नहीं होगा। इस ठगी का मास्टरमाइंड सिर्फ 12वीं पास है, जो पहले चाय की दुकान चलाता था। आरोपी का नाम भुवनेश्वर साहू है, जिसने अपने साथी मनोहर के साथ मिलकर इस ठगी को अंजाम दिया है और ठगी करने के बाद फरार हो गया। जब शिकायत हुई तो पुलिस ने साइबर टीम लगाकर भुवनेश्वर साहू की तलाश शुरू की और फिर भुवनेश्वर साहू को धमतरी से गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी के बाद इस पूरे मामले का खुलासा हुआ, जिसे सुनकर पुलिस वाले भी दंग रह गए, हैरान रह गए। आगे बताऊंगा, लेकिन पहले हमारे सहयोगी नितेश गर्ग की ये रिपोर्ट देखिए, आपको थोड़ा तस्वीर साफ करने में आसानी होगी। रिपोर्ट दिखाइए नितेश की।
100 करोड़ रुपए की ठगी करने के बाद भुवनेश्वर साहू ने कोयली में, आरंग में अपनी ये सफेद रंग में काली कोठी बनवाई है। यहीं अंदर चलेंगे और आपको दिखाएंगे 20,000 स्क्वायर फीट के अंदर, जमीन के अंदर जो है कई हजार स्क्वायर फीट का उसने आलीशान बंगला बना रखा था। यहीं से भुवनेश्वर साहू कहा जा रहा है ट्रेडिंग का अपना नया काम जो है करता था। ये महंगे महंगे लग्जूरियस मार्बल का इस्तेमाल किया गया है। भुवनेश्वर साहू के घर में ताला लगा है। सबसे पीछे की जगह में उसने दो दो जो है गेट बना रखे थे और अब जो है जेल की चक्की पीस रहा भुवनेश्वर साहू। कभी इसी दुकान में जो है चाय बेचा करता था, मुंगौड़ी, समोसा, ये सब कुछ यहाँ वो बैठकर गल्ले में बेचा करता था और अपने मामा का सहयोग किया करता था।
2012 तक तो यहीं था।
ठगी के जरिए भुवनेश्वर साहू चाय बेचने वाले से सीधे करोड़पति बन गया। भुवनेश्वर साहू ने यह ठगी कैसे की, ग्राफिक्स के जरिए ये भी समझ लीजिए। चाय बेचने वाला Bhubaneswar Sahu chit fund company का काम भी करता था। इसी दौरान भुवनेश्वर साहू ने लोगों से पैसे लेकर शेयर ट्रेडिंग का काम शुरू कर दिया। भुवनेश्वर साहू ने लोगों को शेयर ट्रेडिंग करके 6 महीने में पैसा डबल करने का झांसा दिया। पिछली बार भी बताया था जब 40 करोड़ की खबर बताया, शॉर्टकट नहीं होता पैसा कमाने का, मेहनत करना पड़ेगा। और शॉर्टकट से कमाएंगे तो इसी तरह से जो नितेश दिखा रहे थे बंगला बनाएंगे और फिर रहेंगे कहां? जेल में। इसलिए शॉर्टकट नहीं, मेहनत कीजिए। भुवनेश्वर साहू के इस झांसे में सैकड़ों लोग फंस गए और लोगों ने अपनी कमाई भुवनेश्वर साहू को दे दिया। भुवनेश्वर ने ठगी के 20 करोड़ से ज्यादा रुपया शेयर ट्रेडिंग के नाम पर डीमैट अकाउंट में लगाया। इसके साथ ही आरंग और मंदिर हसौद के आसपास के इलाकों में सैकड़ों एकड़ जमीन खरीद ली। इसके अलावा भुवनेश्वर साहू ने अपनी गर्लफ्रेंड के नाम पर करोड़ों की जमीन और कार भी खरीदा। बताइए, गर्लफ्रेंड को नहीं भूला, पैसा आया गर्लफ्रेंड को भी नहीं बोला। इस काम के लिए भुवनेश्वर साहू ने बाकायदा एजेंट रखे थे जो गांव-गांव जाकर लोगों को झांसा देते थे और पैसों का कलेक्शन भी करते थे। सभी एजेंट ये पैसा लाकर भुवनेश्वर साहू को सौंप देते थे, दे देते थे और इन्हीं पैसों को भुवनेश्वर साहू शेयर मार्केट में लगाता था। विस्तार से बता रहा हूं। पुलिस फिलहाल इस पूरे मामले की जांच में जुटी हुई है। मंदिर हसौद थाने में पीड़ितों की एक लंबी लिस्ट बनाई जा रही है, किन किन लोगों से कितने की ठगी हुई है, पुलिस ये सब कुछ इकट्ठा करने में लगी हुई है। इस ठगी का शिकार होने वाले पीड़ित लोग और पुलिस के अधिकारी भी कुछ बोल रहे हैं, सुनाइए जरा।
ये दो लोग भी उसी लूट का शिकार हुए हैं। भुवनेश्वर ने मैसेज भेजा है, 1 करोड़ में स्पॉट 1 लाख और 12 माह में 5% बोनस 5 लाख।
तो एक छोटे अमाउंट से प्रक्रिया चालू हुई, फिर कर्ज ले लेके पेमेंट इतना बढ़ गया सर कि जान पे बन आई है।
टोटल अभी मैं उनको कहा जाए तो 5 लाख रुपया कर्ज से दिया हूँ और 2 लाख रुपया अपने जो दुकान का था और जो मेरे पिताजी से आप बता रहे थे वो सब चीज़ है।
शेयर ट्रेडिंग में पैसा लगाने के नाम पे और पैसे को डबल करने के नाम से 7 लाख रुपए लिए थे और वापस नहीं किए। आज भुवनेश्वर साहू और मनोहर साहू को गिरफ्तार किया गया है, न्यायिक रिमांड दिया।
गजब हाल है। अपना पैसा गंवाने वाले लोग बहुत दुखी हैं, परेशान हैं, क्या करेंगे, जमा पूंजी चली गई। सोचिए, एक चाय बेचने वाले ने इतनी बड़ी हेरा फेरा कर दी। अच्छे अच्छे लोग इसके झांसे में फंस गए। भुवनेश्वर साहू पर मंदिर हसौद थाने के साथ साथ आरंग थाने में भी मामला दर्ज है। वहां की पुलिस भी तलाश रही है। अब तलाश खत्म हुई है। इसलिए कह रहा हूं कि लालच मत करिए, शॉर्टकट के चक्कर में मत पड़िए, सावधान रहिए, ठगों से सतर्क रहिए, नहीं तो ठग आपकी मेहनत की कमाई उड़ा ले जाएंगे। आपको सावधान इसलिए कर रहा हूं, आपको सावधान इसलिए कर रहा हूं कि इस तरह की गफलत में आप ना फंसे। समझ गए आप?